गुड मॉर्निंग एब्रिवन आज हम करेंगे वरक्षीट नमबर 77 और आज है दिनांग 2 अक्टूबर 2020 यहां बच्चों आप अपना नाम लिखेंगे यहां क्लास्वर सेक्षिन और यहां अपने टीचर का नाम आज की वरक्षीट का नाम है महात्मा गांधी तो बच्चों जैसा कि आप जानते हैं आज है 2 अक्टूबर और हम हर साल 2 अक्टूबर को गांधी ज्यन्ती के रूप में मनाते हैं तो आज की वरक्षीट भी है महात्मा गांधी जी के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं महात्मा गांधी वोस बोर्न ओन 2 अक्टूबर 1869 इन पौरबंदर गुजरात महात्मा गांधी का जनम 2 अक्टूबर 1879 को पौरबंदर गुजरात में हुआ कहां हुआ पौरबंदर जो की है गुजरात में कौन से राज्य में गुजरात में His birth anniversary is celebrated as गांधी जियन्ती every year उनका जनम दिन हर साल गांधी जियन्ती के रूप में मनाया जाता है तो बच्चों ये है गांधी जी की तस्वीर तो हम थोड़ा सा और जानते हैं गांधी जी के वारे में मात्मा गांधी is also called as the father of our nation मात्मा गांधी को हमारे राश्ट्र पिता के रूप में भी जाना जाता है He fought against British Raj in India उन्होंने अंगरेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी He was very truthful and honest वो बहुत सच्चे और इमानदार थे He taught the world non-violence उन्होंने पूरी दुनिया को अहिंसा का पार्ट बढ़ाया अहिंसा के बारे में बताया अहिंसा की सीख दी तो चलिए बच्चो अब हम पूछे गए प्रेश्णों को करते हैं Question number one is brought three monkeys of Gandhi जी and write what they tell us आपको गांधी जी के तीन बंदरों का चित्र बनाना है और लिखना है कि वो हमें क्या बताते हैं वो हमें क्या सीख देते हैं गांधी जी अपने तीन बंदरों के द्वारा हमें क्या सीखाना चाहते थे उन्होंने इस तस्वीर के द्वारा हमें क्या बताया तो जैसे ही इससे हमें क्या सीख मिलती है कि बुरा मत देखो See no evil and second इससे हमें क्या सीख मिलती है कि बुरा मत सुनो Hear no evil and last one is इससे हमें सीख मिलती है बुरा मत बोलो Speak no evil तो बच्चों हमें सीख मिलती है कि बुरा मत देखो देखो इसने अपने आखो पर हाथ रखे है बुरा मत सुनो इसने अपने कानों पर हाथ रखे है बुरा मत बोलो इसने अपने मुँ पर हाथ रखा है तो ये चित्रा आप बनाएंगे और नीचे लिखेंगे कि इनसे हमें क्या सीख मिलती है Now question number second is Write three promises that you can give to Mahatma Gandhi on his birthday आपको तीन promises, तीन वादे लिखने हैं जो आप Mahatma Gandhi जी को उनके जनम दिन पर देना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं I promise to keep my surroundings clean मैं वादा करती हूँ या करता हूँ कि मैं अपने आसफार सफाई रखूंगी या रखूंगा I promise to always tell the truth मैं वादा करता हूँ कि मैं हमेशा सच बोलूँगा I promise to obey my elders मैं वादा करता हूँ कि मैं अपने बढ़ों की आग्या का पालन करूँगा I promise to never hurt anyone मैं वादा करता हूँ कि मैं कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा I promise to respect others मैं वादा करता हूँ कि मैं दूसरों का आदर करूँगा तो बच्चों आप इन में से कोई भी तीन लिख सकते हैं या आप अपनी मर्जी से जो भी आप वादा करना चाहते हैं आप वो लिखेंगे तो question number अब थर्ड पर चलते हैं Try and make the चर्खा और glasses of गांधी जी with material available at home आपको क्या करना है बच्चों आपको कोशिश करनी है कि गांधी जी का चर्खा या उनके glasses मतलब उनका चश्मा बनाए जो भी आपके पास घर पर सामान उपलफध है उससे जैसे ये देखो ice cream stick से बनाई गया है और ये thermakol से बनाई गया है ये भी देखो इधर ये भी ice cream stick से बनाई गए है आप किसी cardboard का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या बच्चों आपकी जो पुरानी copies हैं जो भर गई है, है ना, आप उनके गत्ते से भी बना सकते हैं, आप कोशिश कीजिए, या फिर आप उनका चश्मा बना सकते हैं, ये देखो, ये कागत से बनाया गया है, पेपर से, बड़ा ही आसान है, तो बचो आप कोशिश करें, तो कोई भी चर्खा या फिर उनका चश्म कोई भी एक चीज बनाए ठीक है अब question number 4 देखते हैं question number 4 is find out the real name of महात्मा गांधी गांधी जी का real name बताना है आपको कि उनका पूरा नाम क्या है तो वो है मोहन्दास करमचंद गांधी तो ये था question number 4 now question number 5 is today is the birth anniversary of one more great Indian leader find out about him and write his name आज एक और भारतियन नेता का जिनम दिन है उनके बारे में पता कीजिये और उनका नाम लिखिये तो बच्चों आज है today is the birth anniversary of लाल बहादूर शाश्त्री तो उनके बारे में पढ़ लेते हैं he was born on 2nd October 1904 उनका जनम कब हुआ दो अक्टूबर 1904 को he served as the second prime minister of India वो भारत के दूसरे प्रधान मंतरी थे he gave the slogan of जै जवान जै किसान उन्होंने जै जवान जै किसान का नारा दिया तो ये था आपका question number 5 अब है आपका last question गांदी जी wanted us to keep our surroundings clean today you all must clean some place in your house and send your photo to your teacher बच्चों गांदी जी हमेशा चाहते थे कि हम अपने आसपास सफाई रखें तो आज आप क्या करेंगे आज आप अपने घर पर किसी भी जगह सफाई करेंगे जैसे आप अपने जो आपके कपड़ों की almira है उसको आप साफ कर सकते हैं अच्छे से अपने कपड़े लगा सकते हैं और आपकी जो किताबे हैं आपकी कोपीज हैं आप जहां रखते हैं उस जगह को आप साफ कर सकते हैं या अपना कोई भी कमरा साफ कर सकते हैं और आप ऐसा करके उसकी photo लीजिए और अपने टीचर को WhatsApp पर send कर दीजिए तो बचों ये थी आपकी worksheet आज की worksheet में कितने question है आज की worksheet में है six questions तो आप कीजिए और अपने WhatsApp ग्रूप पर send कीजिए Thank you बचों Have a nice day and take care